हेलो ट्रेडर्स तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे Profitable Trading Setup के बारे में जो हर एक बिगिनर को पता होना चाहिए। तो आज हम जानेंगे छह ऐसे स्टेप्स के बारे में जिनको फॉलो करके कोई भी बिगिनर ट्रेडर बन सकता है Profitable Trader. तो चलिए जानते हैं कैसे। Step number one, stick to a solid strategy. हमेशा अपनी बैक टेस्टेड की हुई प्री डिफाइंड strategy को ही उपयोग में लें, रोज अलग अलग strategy उपयोग में ना करें। Step number two, set clear trade goals. पहले ही डिसाइड कर ले कि आपको अपनी ट्रेड में एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस कहाँ पर लेना है, जिससे कि आपका माइंडसेट स्टेबल रहे। Think like a human, trade like a robot. तो हमेशा जब भी आप ट्रेड कर रहे हो तो हमेशा इमोशंस को साइड में रखें और फिक्स अपने रूल और रेगुलेशंस को फॉलो करके ही ट्रेड करें। तो step number three, determine your trade style. तो आपको अपनी प्लानिंग के अनुसार पहले ही डिसाइड कर लेना है कि आपको कौन सी trading स्टाइल को चूज करना है। जैसे कि आपको इंट्राडे trading करनी है, स्विंग trading करनी है या पोजिशनल करनी है। अलग अलग दिन अलग अलग strategy या अलग अलग स्टाइल को उपयोग में ना ले। आपको अपने पहले ही डिसाइड कर लेना है कि मैं इंट्राडे करूंगा तो आपको इंट्राडे ही करना है, आपको स्विंग स्विंग नहीं करना। फिर या आप कंबाइन में कर रहे हो तो आपको उनके दोनों के रूल एंड रेगुलेशंस अलग अलग रखने और उनके फॉलो भी करने हैं। और अगर आप एक बिगिनर हो तो हमेशा पहले एक ही trading स्टाइल को फॉलो करो। Step number four, develop a daily chart analysis routine. तो एक ऐसा रूटीन तैयार करें जिसमें आप रोज कम से कम अपने फेमस स्टॉक्स को एनालिसिस कर सको और एक ऐसा रूटीन तैयार कर लो जिससे कि आपको फिक्स टाइम मिले और आप चार्ट की रीडिंग कर सको। तो ऐसा समय जरूर निकालें अपने दिन के अंदर। सुबह ही पता होना चाहिए कि मैं एक दिन में कितनी ट्रेड लेने वाला हूँ, चाहे मैं प्रॉफिटेबल रहूँ या फिर लॉस में रहूँ। मेरे को फिक्स है कि मैं दो, तीन या मैक्सिमम चार के बाद ट्रेड नहीं लूँगा। तो इन सिक्स स्टेप्स को फॉलो करके आप भी बन सकते हो एक Profitable Trader. वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो यदि अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें Mr.JPTrader को और लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you friends.